हेलो फ्रेंड्स, आप सब लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं dr arpana और मैं शेयर करती हूं आप लोगों के साथ कुछ health tips. साथ ही हम बात करते हैं कुछ बीमारियों के बारे में भी, कैसे उनके सिम्टम्स के साथ डील किया जाए और homeopathy कैसे आपको मदद कर सकती है। <clears throat> तो दोस्तों, अभी है टाइम मॉर्निंग का और अभी हम बात करेंगे Healthy Living के बारे में। और आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि विंटर्स में लिप्स का केयर कैसे कर सकते हैं। तो इससे पहले कि ये टॉपिक मैं शुरू करूं, आप लोगों से कहना चाहूँगी, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो पब्लिश करती हूँ या मैं live Q and A session में हूँ तो आप लोग मुझे ज्वाइन कर सके और पूरा पूरा वीडियोस का बेनिफिट उठा सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक, विंटर्स में हम कैसे लिप का केयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि विंटर्स में एज अ जनरल आपके पूरे बॉडी में ड्राइनेस हो जाता है, स्किन ड्राई हो जाती है, तो जाहिर सी बात है लिप्स भी ड्राई होता है। तो उसका एक कारण ये है कि विंटर्स में हमारा वाटर इनटेक भी कम हो जाता है, हम कम पानी पीते हैं, जिस वजह से बॉडी ठीक से हाइड्रेटेड नहीं होता। दूसरा कारण है कि हवा ड्राई होता है, हवा में नमी या ह्यूमिडिटी नहीं होती, तो इस वजह से ड्राइनेस की प्रॉब्लम हो जाती है। तो सबसे पहले लिप्स का आपको केयर करना है तो आपको क्या करना है, आपको हाइड्रेटेड hydration का ध्यान रखना है और आपका बॉडी हाइड्रेटेड होना चाहिए, आपको पानी अच्छे से पीना चाहिए। दूसरी चीज़, लिप्स को मॉइस्चर करना है। लिप्स को आप कैसे मॉइस्चर कर सकते हैं, तो उसके लिए आप पेट्रोलियम जेली आप लगा सकते हैं, आप देसी ghee का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आप malai लगा सकते हैं लिप्स में, आप coconut oil लगा सकते हैं और रात को लगा के ओवरनाइट उसको लिप्स में ही छोड़ें तो उससे जो लिप्स के सेल्स हैं वो रिपेयर हो जाते हैं और लिप्स को जो एक नेचुरल मॉइस्चराइजेशन लिप्स को मिलनी चाहिए वो भी मिल जाती है। फिर है कि लिप्स को एक्सफोलिएट करना है, एक्सफोलिएशन करना है। जैसे हम स्किन का एक्सफोलिएशन करते हैं तो उसके लिए scrubing, scrubing कैसे करेंगे, तो आप थोड़ा सा चीनी के साथ थोड़ा सा शहद मिला के एक एकदम सॉफ्ट सा टूथब्रश लेके उससे आप सर्कुलर मोशंस में अगर आप लिप्स को आप स्क्रब करेंगे तो जितने डेड स्किन्स हैं, जितने फ्लेक्स हैं वो निकल जाएंगे। सेकेंडली, आप <clears throat> coconut oil में भी sugar मिलाकर ये आप जो स्क्रब है ये आप बना सकते हैं। जितनी नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे उतना ही वो आपके लिप्स के लिए अच्छा है। आप जो oats होते हैं, oats के साथ भी थोड़ा सा कॉर्नफ्लेक्स मिक्स करके, सॉरी oats के साथ भी थोड़ा सा शहद मिक्स करके भी आप स्क्रब बना सकते हैं और उससे भी आप लिप्स को स्क्रब कर सकते हैं। तो ये सारे नेचुरल एक्सफोलिएटिंग एजेंट्स हैं। और एक्सफोलिएशन करने के बाद लिप्स को मॉइस्चर करना है। मॉइस्चर जैसे मैंने बताया कि चाहे आप पेट्रोलियम जेली से करें, चाहे आप ghee से मॉइस्चर करें, या आप उस पर coconut oil लगाएं। अब क्या हमें नहीं करना, तो सबसे पहले लिप्स में लिपस्टिक वगैरह जो आप लगाएं तो अल्कोहल कंटेनिंग लिपस्टिक नहीं लगाएं और लिप्स को बार बार ही जीभ से यानी कि टंग से बार बार लिप्स को लिक नहीं करना। तो लिक करने के कारण भी लिप्स जो है वो ड्राई हो जाते हैं। तो अगर आप hydration का ध्यान रखेंगे, आप एक्सफोलिएशन का ध्यान रखेंगे और मॉइस्चराइजेशन का ध्यान रखेंगे, तो ये तीन चीज़ आप करेंगे तो आप देखेंगे कि विंटर्स में जो Cracked Lips की प्रॉब्लम होती है वो आपको और नहीं होगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया, आप लोगों ने इसको लाइक किया है तो इसको ज़रूर लाइक भी करिए और इसको शेयर करिए अपने फ्रेंड्स, फैमिली, सब लोगों के साथ, ताकि सब इसका बेनिफिट उठा सके। और इस वीडियो को देखने के लिए, मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा धन्यवाद। Thank you and have a very nice day. अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को दबाना ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.